जी, आपको भी ये लगता है या कोई और व्यू है?
नहीं, ऐसे ही कुछ व्यू है। अ, मेरा मानना है कि जो रेजिस्टेंस है बहुत ही क्रूशल रेजिस्टेंस है, पर अगर ये रेजिस्टेंस निकल जाता है मे बी नेक्स्ट वीक तो फिर एक बहुत बड़ी तेजी भी देखने को मिल सकती है।
हम्म, देखते हैं, लेकिन पोल तो ये कह रहा है कि दस सात सौ पचास के आसपास आके अटक सकता है। किरण जी, आप भी व्यू दे दीजिए येस बैंक पर। दो टारगेट्स तो आपने सुने कुणाल जी, राकेश जी के।
नहीं नहीं, मैं राकेश जी के साथ जाऊंगा। जो एग्रेसिव टारगेट है वो एकदम परफेक्ट टारगेट निकल के आ रहा है। अगर हम मीडियम टर्म चार्ट्स देखते हैं तो जो नेक्स्ट सपोर्ट लेवल है, जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है, वो करीबन 130 135 के करीब ही आती है। तो वही लेवल्स रहेंगे जो जहाँ पे फर्स्ट रेस्ट लेगा ये इस क्रैक में।
ऑयल मार्केटिंग कंपनियों के स्टॉक, किरण जी आप इस पर राय दे दीजिए पिरामल पर, डेटा चार्ट्स देखकर क्या पॉसिबिलिटी है और रिकवर हो या फिर छोड़ दे?
नहीं, छोड़ देना चाहिए। जो रिकवरी है वो क्या बहुत सस्टेनेबल दिख नहीं रही है। आ, नीचे से अच्छा एक सपोर्ट मिल रहा है, पर जब तक ये स्टॉक करीबन 2200 के ऊपर नहीं चलता तब तक मुझे कन्विंसिंग एक तेजी देखने को मिलेगी ऐसा लग नहीं रहा है। आ, अगर न्यूज़ पॉजिटिव है और ये स्टॉक पॉजिटिव डाइवर्जेंस नहीं दिखा रहा है तो एक थोड़ा सा एक नेगेटिव फैक्टर हो जाता है, पर इतना भी नेगेटिव नहीं है कि शॉर्ट करे। तो मेरा मानना है कि अभी के लिए छोड़ दे, कोई कुछ ना करे।
हम्म, ठीक है, कोई ट्रेड नहीं लेना है पिरामल एंटरप्राइजेस में। लेकिन क्या किरण जी ट्रेडिंग के मौके हैं IT में? तीन दिन तो हो चुके हैं चलते हुए, फिर चाहे वो लार्ज कैप IT हो या फिर मिड कैप IT हो, अभी भी कोई स्टॉक ऐसा लग रहा है कि तीन दिन के मूव मूव के बावजूद भी खरीद लेना चाहिए?
आ, दो तीन काउंटर्स है। एक जिस पे ध्यान देना चाहिए वो Mind Tree है। Mind Tree में जो पिछले करीबन पूरे नवंबर सीरीज का जो कंसोलिडेशन है उसके हम हायर एंड पे आ चुके हैं। अगर डेरिवेटिव डेटा देखते हैं तो डेरिवेटिव डेटा बहुत ही स्ट्रांग उभर के निकल के आ रहा है। बहुत शॉर्ट पोजीशन इसमें ट्रैप हो चुकी है। जब IT stocks गिर रहे थे ये स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा था, जिस जिसका ये मतलब है कि इसमें इनहेरेंट स्ट्रेंथ है और अगर ऐसे स्टॉक अगर निकल जाते हैं तो एक बहुत बड़ी मूव देखने को मिलेगी।
हम्म
मेरा बाय कॉल आएगा वो रहेगा करीबन एक इंटरेस्टिंग रेजिस्टेंस लाइन है 866 का, 856 पे ट्रेड कर रहा है।
हम्म
866 के ऊपर अगर ये निकलता है तो बहुत ही शानदार मूव आ जानी चाहिए।
हम्म
तो एक स्ट्रेटजी ऐसे बना सकते हैं, अभी के लिए 50% बाय करें, स्टॉप लॉस रखा है करीबन 840 का और 856, 866 के ऊपर वापस एक बार 50% बाय करना चाहिए।
ठीक है। हम्म
और फिर टारगेट्स के लिए मेरा मानना है कि अगले सीरीज में करीबन ये 919, 920 के लेवल्स देखने को मिल जाने चाहिए, यानी बहुत बड़े रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देखने को मिलेगा।
हम्म तो ये सलाह है।
स्टॉक इनके भी रडार पर है, तो over to Kiran ji for his views.
ये तो जुगलबंदी हो गई, फिर चार्ट कॉर्नर नहीं रहा। बताइए किरण जी।
बहुत ही शानदार चार्ट पैटर्न है और आप ये देखिएगा कल से हर एक एनालिस्ट हर एक चैनल पे इसी स्टॉक पे बात करते नजर आएगा, क्योंकि जिस तरीके का चार्ट पैटर्न है ना, ये बहुत ही स्ट्रांग पैटर्न है।
हम्म
पिछले पूरे नवंबर सीरीज में ये कंसोलिडेट कर रहा था और इस कंसोलिडेशन का ब्रेकआउट एक्सट्रीम स्ट्रांग वॉल्यूम्स के साथ हो रहा है। डेरिवेटिव डेटा बहुत स्ट्रांग है, तो कुल मिला के नवंबर सीरीज का स्टॉक रहेगा और मेरा नवंबर सीरीज के लिए टारगेट करीबन 155 से 159 के टारगेट देखने को मिल जाने, ये मानना है। और आपका स्टॉप लॉस 133 पे ही रखना है। बहुत बहुत ही बढ़िया रिस्क रिवॉर्ड रेशियो।
स्टॉप लॉस 130।
थ्री
133 और नवंबर सीरीज के लिए 149, सॉरी 159, 160 के टारगेट्स देखने को मिल जाने चाहिए।
और कुणाल जी आपने टारगेट्स बताइए किरण जी।
दीपाली जी, एक शॉर्ट कैंडिडेट है Wockhardt फार्मा। आ, पिछले करीबन आठ ट्रेडिंग सेशंस का ब्रेकडाउन देखने को मिल रहा है, बहुत स्ट्रांग वॉल्यूम्स के साथ, डेरिवेटिव डेटा उसको साथ दे रही है, तो कुल मिला के एक बहुत स्ट्रांग शॉर्ट पैटर्न बन रहा है। आ, आपका स्टॉप लॉस रहेगा करीबन पाँच सौ सत्रह का और टारगेट्स के लिए मेरा मानना आज ही आ जाना चाहिए, वो है पाँच सौ चार के। तो इधर भी रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो काफी फेवरेबल है, एक स्ट्रांग शॉर्ट कैंडिडेट।
हम्म तो टारगेट्स आपने क्या बताया Wockhardt में?
पाँच सौ चार,
504 पहला टारगेट है और स्टॉप लॉस आपका
पाँच सौ सत्रह।
517। पिछले कुछ मिनटों के दौरान ये काफी तेजी से फिसला है, दो परसेंट।
साइन दिख भी जाएं। अगर कहीं प्रॉफिट बुकिंग आनी तो पहले Bank Nifty के सारे प्रॉफिट्स बुक कर लें।
ऐसा संकेत तो बिल्कुल नहीं है डिम्पी जी, जो चार्ट पे दिखाई दे रहे हैं, तो मे, मेरा मानना है कि लॉन्ग पोजीशन बने रखने चाहिए।
हाँ।
आपका स्टॉप लॉस 26,400 का रहेगा, अस्सी रुपए नीचे है और ट्रेल करना चाहिए। जो आज ट्वेंटी सिक्स फाइव हंड्रेड के ऊपर की क्लोजिंग भी मिली ना आज डिम्पी जी, तो मैं खुश रहूंगा।
हम्म सिमी आपकी बाटा के कॉल तो
बताइए किरण जी।
थोड़ी देर पहले हम टेक्नोलॉजी स्टॉक्स के बारे में बात कर रहे थे और Mind Tree के बारे में हमने बात की, तब से
IT जी
bye
हाँ
Mind Tree buy buy buy
buy Mindtree भी bye.
हाँ हाँ IT में बाइक की बात
तो दस रुपए की मूव आ चुकी है, पर ये जस्ट सिर्फ शुरुआत है। मेरा मानना है कि इधर बहुत बड़ी मूव आने की संभावना है। मैंने कहा था 866 इंपॉर्टेंट लेवल है, वो उसने क्रॉस कर दी है और जिस तरीके से ये क्रॉस किए वॉल्यूम्स के साथ, तो मेरा मानना है कि इसका आज के लिए टारगेट्स करीबन आपको देखने को मिल जाने चाहिए 877, 878 के, और अगर हम आ, आ, कल का वक्त देते हैं तो करीबन 904, 907 के लेवल्स आपको देखने को मिल जाने चाहिए और बहुत बड़े टारगेट्स है।
वाह, बहुत बड़े टारगेट है।
और आपका स्टॉप लॉस रखना चाहिए 856, यानी रिस्क टू रिवॉर्ड रेशो में एकदम बेहतरीन। और अगर डेरिवेटिव डेटा देखते हैं डिम्पी जी, जो आप भी देखते हो, बहुत ही उभर के निकल के आ रहा है।
हम्म, जबरदस्त। इसमें तो दिन में बाजार देखिए कहां से कहां आ गए, लेकिन आईओसी के अंदर पुल बैक के साइन भी नहीं आ रहे हैं। तो किरण यही काम करें, BPCL, आईओसी, एचपीसीएल, इन तीनों में से किसी एक शॉर्ट भी रख लें अपने पास।
आ, जो गिरा नहीं है वो आईओसी है और चार्ट में जो सबसे खराब दिख रहा है वो BPCL है। तो मेरा मानना है कि BPCL में ही काम करके चलना चाहिए। आ, आ, कल एक अच्छी, बहुत अच्छी मूव आई थी अच्छे वॉल्यूम्स के साथ, आज बिल्कुल उसको पूरा का पूरा एनगल्फ कर दिया कैंडलस्टिक पैटर्न पे। तो मेरा मानना है कि इधर से और भी गिरावट देखने को मिल जानी चाहिए। मेरा फर्स्ट टारगेट इसके लिए नीचे में करीबन 315 के लेवल्स देखने को मिल जाने चाहिए, वहां पे एक अच्छा सपोर्ट है, उधर एक बार रिव्यू कर लेना चाहिए।
शर्मिला, ये तो उम्मीद करते हैं किरण जी की जो कॉल रही है। किरण जी, अरे सर मैं आपका नाम अभी बोला मैंने,
डिम्पी जी आप मुझे तो भूल ही गए। माइंड ट्री, माइंड ट्री का बीस रुपए का मूव आया है, फर्स्ट टारगेट अचीव्ड, फर्स्ट टारगेट अचीव्ड, और इधर बेचना नहीं है।
बधाई हो आपको सर। दो स्टैंप लगवाता हूं आपके लिए, double
बिल्कुल, thank you so much,
देख हमारे रेपको होम में
स्टैंप। एक बार आप एक काम कीजिए, माइंड ट्री पे डबल डबल स्टैंप लगाइए। एक बार अभी लगी किरण जी, देखिए ये दूसरी स्टैंप लगी, ये पावर टू है आपके लिए।
thank you, thank you so much.
<laughs>
हमारा वो रैमको, रैपको में भी 355 का टारगेट।
कहीं थक तो नहीं गया किरण मार्केट अगर निफ्टी के हिसाब से, या फिर चलने के लिए वापस तैयार हो रहा है, एनर्जी थोड़ा कलेक्ट कर रहा है?
नहीं, मेरा मानना है कि आ, काफ़ी अच्छा आ, कल के मंथली एक्सपायरी के चलते मेरा मानना है कि इधर भी अगर मार्केट रुकता है तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चार्ट पैटर्न बहुत स्ट्रांग है, मेरा मानना है कि और ऊपर के स्तर देखने को मिल जाने चाहिए।
हम्म
जैसे हम आ, आ, इस शो के पहले हम बात कर रहे थे टेन थाउजेंड सेवन फिफ्टी बहुत ही क्रूशियल लेवल है, तो उसको बार बार जाके टेस्ट कर रहा है, शायद ये लेवल वीक करते नजर आ रहा है, तो एक बार इसके ऊपर चले तो फिर वन वे मूव आपको कल देखने को मिलेगी।
हम्म ठीक है। इसके अलावा एक बिल्कुल चला, शानदार चला, दिन के ऊपरी स्तरों पर है। एक सेकंड बाय, एक और बाय इसके अंदर वापस बनती हुई दिख रही है 928। किरण जी ये और चलेगा?
मैं यही स्टॉक देख रहा था और यही <laughs> मैं अभी बोलने वाला था, तो ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग चार्ट पैटर्न है। आ, आपका स्टॉप लॉस रहेगा नौ सौ पंद्रह का।
सर हम तो कल से बोल रहे हैं गॉडफ्रे फिलिप्स चलेगा।
बिल्कुल बिल्कुल, कल कल ही ब्रेकआउट दिया था।
कल उन्होंने कुणाल जी से भी मैंने पूछा बकायदा, नितिन जी आए थे।
इन सारे उत्पादों में तो डिप्पी जी आपका महारत है, वो तो हम सब जानते ही।
नहीं डिम्पी जी, कल ही इसने ब्रेकआउट दिया था, पर इसके जो रैली हमने दोपहर तक देखी उसके बाद कंसोलिडेशन किया और अभी ब्रेकआउट वापस सेकंड टाइम दिया है। तो जब जब ब्रेकआउट आता है ऐसा कई बार होगा कि कई बार ब्रेकआउट्स आते नजर आएंगे, हर ब्रेकआउट को लेके चलना चाहिए।
हम्म हम्म
तो ये आ, आ, काफी बड़ी टारगेट देखने को मिल जाना चाहिए। मेरा मानना है कि आज के ट्रेड के लिए करीबन नौ सौ, नाइन फोर्टी सेवन, नाइन फिफ्टी के करीब आपको टारगेट देखने को मिल जाने चाहिए। आपका स्टॉप लॉस मैंने जो कहा नौ सौ दस के करीब रहना चाहिए।
ठीक है, 910 से एक्चुअली बार बनी है, थोड़ा गैप भी आ गया, एक छोटा सा गैप है। तो नो, किरण जी एक शेयर देखिए आप, वो है Torrent Pharma. अभी अभी इसमें भी बाइंग आती हुई दिख रही है। ये शेयर चलेगा या फिर बाजार का थोड़ा सा जो ठहराव दिख रहा है उसमें से नहीं चलेगा? ये सिर्फ फॉल्स ब्रेकआउट जैसा भी हो सकता है।
नहीं, ऐसा नहीं लग रहा है, क्योंकि आखिरी में जब ये स्टॉक चलता है आखिरी के आधे घंटे में, वो कल वाला कैंडिडेट बहुत स्ट्रांग होता है।
हम्म हम्म
आ, दो दिन पहले कुणाल जी और मैंने वी गार्ड बोला था, तब से तब से देखो रुका ही नहीं है कंसिस्टेंटली।
बिल्कुल बोला था, रुका ही नहीं, अभी भी डे हाई पे ही है।
बिल्कुल, तो इसी तरीके का काउंटर है और इसमें एक चार्ट पैटर्न जो देखने को मिल रहा है पूरी नवंबर सीरीज में ये एक छोटे से रेंज में ट्रेड कर रहा था और उसका रेजिस्टेंस है वो करीबन सिक्सटीन एट्टी का है, वो इसने आज क्रॉस किया है।
हम्म
तो मेरा मानना है कि ये कल कल का कैंडिडेट तो है ही, जिसका जिसका टारगेट कल के लिए करीबन सेवनटीन थर्टी थ्री का देखने को मिल जाना चाहिए। तो काफ़ी अच्छी अपसाइड है और वो पहला टारगेट रहेगा और दूसरा टारगेट करीबन सेवनटीन फिफ्टी का देखने को मिल जाना चाहिए। तो कुल मिला के एक स्ट्रांग बाय पैटर्न है। आपका स्टॉप लॉस सिक्सटीन एट्टी जो कि ब्रेकआउट लेवल है उसी के नीचे रहना चाहिए।
ठीक है, बेहतरीन बात, बहुत बढ़िया। आप एक बार किरण जी जरा ये शेयर देखिए, Canfin Homes, क्या ये शेयर में शॉर्ट खोले जा सकते हैं? 260 से लेके 265 का अगर हमको स्टॉप लॉस रखना है तो।
नहीं, मेरे मानना है, मेरा मानना है Canfin Homes में ऐसा कुछ स्ट्रांग बेरिश पैटर्न नहीं है।
बन नहीं रहा है।
अगर शॉर्ट करना ही है तो मैं और थोड़ी सी गिरावट की राह देखूंगा। आ, मेरा करीबन 252 का लेवल रहेगा, इसके नीचे अगर कंसिस्टेंटली रहता है तो एक फ्रेश शॉर्ट इनिशिएट करूंगा। अभी के लिए मैं, मेरा मानना है कि थोड़ा सा वेट एंड वॉच ही करना चाहिए।
We guard आपने दो दिन पहले बताया था, आज भी चल रहा है, डी हाई पे ही है, इसको अभी भी कैरी रखें?
बिल्कुल। We guard yes बिल्कुल काफ़ी स्ट्रांग पैटर्न है और मेरा मानना है कि ये इवेंचुअली अगर आप और दो तीन दिन देते हैं तो मेरा मानना है कि 213 215 के लेवल्स देखने को मिल जाने चाहिए, वहां पे एक बार रिव्यू ले लेंगे।
ठीक है, 215 पे एक बार वापस से रिव्यू लेंगे। किरण जी एक बार जरा BEML और देखिए आप, मैं सुबह भी पूछ रहा था कुणाल जी से, अब ये दो परसेंट ऊपर है, क्या किया जाए इसमें?
नहीं, ये होल्ड करके चलना चाहिए। ये भी एक स्टॉक रहेगा जो अगले सीरीज में एक अच्छा परफॉर्मेंस दिला सकता है। इसने एक पाँच छः दिन पहले एक पेनेंट पैटर्न का ब्रेकआउट दिया था और वो कंटिन्यूएशन होता नजर आ रहा है। आ, इस, इसका स्टॉप लॉस बहुत दूर नहीं है, अभी इस 775 पे ट्रेड कर रहा है, 767 के नीचे आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए और ये कैरी करना चाहिए। मेरा मानना है कि अगले सीरीज का टारगेट इस काउंटर में करीबन 830 के लेवल के करीब देखने को मिल जाना चाहिए, तो काफी अच्छी अपसाइड आपको इस स्टॉक में दिलाता नजर आ जाना चाहिए।
ठीक है, इसमें
चार्ट पैटर्न बहुत स्ट्रांग है और ये डिलीवरी बेस्ड बाइंग करके चलना चाहिए और शॉर्ट टर्म चार्ट्स में इसने एक ट्रेंड रिवर्सल प्राइस पैटर्न का ब्रेकआउट भी आज दिलाता नजर आ रहा है। तो मेरा मानना है कि इधर करीबन सात हजार के स्टॉप लॉसेस रहने चाहिए, करीबन दो सौ रुपये नीचे, और टारगेट्स के लिए मैं मानता हूं कि ये सेवन थाउजेंड सेवन हंड्रेड के करीब आपको अगले दो तीन दो तीन ट्रेडिंग सेशंस के अंदर ये टारगेट्स आते नजर आ जाने चाहिए।
हम्म ABB इंडिया को उससे उस ऑर्डर से कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, शेयर टूटा भी नहीं था ज़्यादा। अभी ABB के अंदर करना क्या है?
नहीं, होल्ड करके चलना चाहिए, बाय भी कर सकते हैं और अगर बाय करते हैं तो स्टॉप लॉस थोड़ा सा डीप डाउन रहेगा 1350 का, पोजिशनल व्यू रहेगी हफ्ते दो हफ्ते की, और 1450 1470 के टारगेट्स आपको देखने को मिल जाने चाहिए ABB में।
ठीक है, Torrent Pharma जो अभी आप थोड़ी।